कच्चे पपीते की सैलड बनाने के लिए आपको इस तरह मीडियम साइज़ का ऐसा कच्चा पपीता चाहिए होगा। इसे अच्छे से वॉश करके पील कर लेंगे। अब हम आप इसे Raw Papaya Salad भी बोल सकते हैं, papite ki salad या सब्ज़ी भी बोल सकते हैं एक प्रकार की। देखिए मैंने कितने अच्छी तरीके से इसे पील कर लिया है। अब मैं इसके पीस करके इसे अच्छे से कीस लूँगी। इसमें बीजे होते हैं, आप इसके बीजे भी हटा दीजिएगा अच्छे से। किसी में बीजे निकलते हैं, किसी में नहीं निकलते हैं। ये देखिए इसे मैंने अपने फूड प्रोसेसर में कीस लिया, ज़्यादा बारीक नहीं कीसिएगा आप। अब हम अपने पैन को गरम करेंगे। इसमें हम थोड़ा सा ऑयल डालेंगे। सैलड को हम फ्राइड सैलड बना रहे हैं तो ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा ऑयल लेंगे हम, लगभग टू टेबल स्पून। इस पर थोड़े से जीरे, राई, हींग, एक देसी तड़का देने के लिए मैंने हींग यूज़ किया, ऑप्शनल है। कड़ी पत्ता सबसे मेन इंग्रेडिएंट्स है, ज़रूर डालिए, इससे फ्लेवर अच्छा आता है। इसमें हम डालेंगे चॉप्ड ग्रीन चिलीज़, हरी मिर्च इस तरह से लंबे कट कर सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड करता है। इन्हें भी हम अच्छी तरह से भून लेंगे। इसे आप सिर्फ एक मिनट ढक के अच्छे से पका सकते हैं तो बहुत जल्दी से अच्छे से भुन जाएगी। अब हम इसमें अपने ग्रेटेड पपीते को डालेंगे। इसमें डालेंगे वन टेबल स्पून सॉल्ट और नींबू का रस। ये तो बहुत मेन इंग्रेडिएंट है, इसे ज़रूर डालिए। आपके ऊपर डिपेंड करता है आपको कितना पसंद है, एक नींबू, आधा नींबू। तो यहाँ मैं पूरा एक नींबू डाल के अच्छे से इसे मिक्स कर देती हूँ। चाहे तो इसमें अपने पसंद के मसाले भी डाल सकते हैं, पर ये सिंपल सैलेड है तो इसमें आप हल्दी डाल सकते हैं, वो भी ऑप्शनल है, मैंने इसमें यहाँ नहीं डाली है। अब मैं इसे लिड से अच्छे से कवर कर दूँगी ताकि ये अच्छे से पक जाए। इसे आपको कम से कम आठ से दस मिनट तक पकाना है। ये देखिए हमारे आठ मिनट कंप्लीट हो गए हैं। ये देखिए हल्का से जो मेरी सैलेड है ये पक चुकी है। इसे मैं एक और बार चला दूँगी। एज अ सैलेड ये बनके एकदम रेडी है। आप चाहे तो इसे ऐसा सब्ज़ी भी सर्व कर सकते हैं और इसे आप इसी तरह से गर्मा गर्म सर्व कीजिए, बिल्कुल रेडी है। Thank you for watching, bye bye, enjoy the recipe.